नमस्कार, हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूं मैं आपके अपने चैनल पे। Welcome to our channel. आज हम डिस्कस करेंगे SBI state bank of India, हम सबका पसंदीदा स्टॉक, सबका भरोसेमंद बैंक, पीएसयू बैंक में से एसबीआई सबसे टॉप पर है हमारे भारत में। ये एक ऐसा बैंक है जो कभी डूब नहीं सकता है एंड इंडिया ग्रो करेगा तो एसबीआई भी ग्रो करेगा। अगर हम कहीं एफडी करवाते हैं या अकाउंट ओपन करवाना होता है तो हम सबसे पहले एसबीआई को प्रीफर करते हैं। ये एक ऐसा शेयर है जहां हमें हर गिरावट पर एक्यूमुलेट करना चाहिए, एसआईपी करना चाहिए। जितना गिरे उतना उठाओ ये शेयर को। ये एक सेफ स्टॉक है जहां आप बिना कोई टेंशन के निवेश कर सकते हो। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, जहां हम क्वालिटी स्टॉक आपके सामने लाने की कोशिश करते हैं एंड शेयर के टारगेट्स पे हम डिस्कस करते हैं। तो बिना किसी देरी के बढ़ते हैं आगे। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं एसबीआई ने कितना रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। अगर हम एक साल का रिटर्न देखते हैं तो शेयर ने करीबन 44% के आसपास का रिटर्न दिया है और जहां हम पाँच साल का रिटर्न देखते हैं तो शेयर ने करीबन 143% के आसपास का रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। एंड अब हम फंडामेंटल वाइज देख लेते हैं, 90% एक्सपर्ट्स बाय की रेटिंग दे रहे हैं। मार्केट कैप करीबन seven lakh forty five thousand crore के आसपास की है। पी रेशियो 11.11 है, जहां हम इंडस्ट्री पी देखते तो 14.15 के आसपास है। बुक वैल्यू 434 है, which means इसके बुक वैल्यू से 2 टाइम्स ट्रेड कर रहा है ये शेयर। तो कहीं ना कहीं ये शेयर अभी भी सस्ता मिल रहा है आपको। And no doubt bank profit making है, बैंक का ग्रोथ भी काफी अच्छा है। अब हम चार्ट देख लेते हैं। शेयर अभी ट्रेड कर रहा है 839 के आसपास, जहां शेयर ने 845 का हाई लगाया बट सस्टेन नहीं कर पाया। काफी दिनों से शेयर इस जोन में ही ट्रेड कर रहा है, काफी बार ट्राई किया बट ब्रेकआउट नहीं मिल रहा है शेयर को और सस्टेन नहीं कर पाया। अगर यहाँ से रिजेक्शन आता है तो ये शेयर आपको 800 के लेवल को रीटेस्ट कर सकता है। और जहां हम टारगेट्स की बात करते हैं तो हमारा पहला टारगेट रहेगा 900 और जैसे ही 900 910 के लेवल को सस्टेन करता है तो ये शेयर में आपको 1000 के लेवल्स भी दिख सकते हैं। और जहां हम ब्रोकरेज हाउस के टारगेट्स देखते हैं तो बीओबी कैपिटल मार्केट्स लिमिटेड का टारगेट है 969 है, आईसीआईसीआई डायरेक्ट का टारगेट है 1000। अगर हम एक्सिस डायरेक्ट का टारगेट देखते हैं तो 1010 है। तो ये शेयर आप अपने वॉच लिस्ट में ज़रूर ऐड करें। अगर कभी कोई भी गिरावट मिलती है तो ज़रूर से ज़रूर निवेश कर सकते हो इस शेयर में फॉर the long term. तो ये था मेरा आज का वीडियो आपके लिए। एंड हाँ दोस्तों, अगर आपको इन्वेस्टमेंट करते हो तो प्लीज़ अपने एडवाइसर से ज़रूर सलाह लें एंड सबसे ज़्यादा आप खुद रिसर्च करें। चैनल को सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें एंड अगर आपको ये वीडियो हमारा पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं हम दूसरे वीडियो में, जुड़े हमारे साथ। Thank you so much for watching this video. अपना ख्याल रखना। जय हिंद।